आज की एमएससीटी क्लास में हमारे पास हम तनकी संख्या तीन को डिसाइड करेंगे। तनकी संख्या तीन क्या है? अमूमन जो एमएससीटी के क्लेम्स होते हैं उनमें चार तनकियाँ बनती हैं। चार तनकियाँ बनती हैं। पहली तनकी इस बारे में होती है कि क्या जिस ऑफेंडिंग व्हीकल से, जो ऑफेंडिंग व्हीकल है उससे एक्सीडेंट हुआ है तो उसकी क्या उपेक्षा और उतावलापन था और क्या उसी उपेक्षा और उतावलेपन से एक्सीडेंट हुआ, तो पहली तनकी ये बनती है। दूसरी तनकी में ये डिसाइड किया जाता है कि वाहन का ऑनर कौन है और ड्राइवर कौन है और क्या उसकी बीमा पॉलिसी हो रखी थी, ये दूसरी तनकी में डिसाइड किया जाता है। और तीसरी तनकी में बीमा पॉलिसी की अगर कोई भी आपत्ति होती है तो उसे डिसाइड किया जाता है। और चौथी तनकी होती है कि विक्टिम को क्या कंपनसेशन मिलेगा, क्या अनुतोष मिलेगा, तो चौथी तनकी अनुतोष के बारे में होती है। तो आज जो है हम इस तनकी संख्या तीन के बारे में एक महत्वपूर्ण केस को देखेंगे। तनकी संख्या का एज it is pattern जो है वो मैं यहाँ लिख रही हूँ। क्या विपक्षीगण याचिका के उत्तर में उठाई गई आपत्तियों के आधारों पर क्षतिपूर्ति के दायित्व से मुक्त होने के अधिकारी हैं? जनरली ये विपक्षीगण कौन होते हैं? बीमा कंपनी होती है और बीमा कंपनी आपत्ति उठाती है जो बेसिक आपत्ति होती है सेक्शन 147 के तहत, mv act का जो सेक्शन 147 है उसके तहत ये आपत्तियां होती हैं। और बीमा कंपनी ये कहती है कि वो क्षतिपूर्ति के दायित्व से मुक्त होने के अधिकारी है, यानी बीमा तो हो रखा है, अगले ने बीमा कंपनी से बीमा पॉलिसी ले रखी है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी मूलभूत शर्तों का उल्लंघन उसके द्वारा कर दिया जाता है कि बीमा कंपनी ये कहती है कि पॉलिसी होने के बावजूद भी वो क्लेम नहीं देगी, कंपनसेशन नहीं देगी। तो ये बीमा कंपनी की आपत्ति जो है वो तनकी संख्या तीन के तहत डिसाइड की जाती है। अब कुछ ये भी पूछ सकते हैं कि ये तनकी क्या चीज़ होती है, यानी तनकी का मतलब होता है point of determination. Point of determination क्या होता है कि जब कोई क्लेम पेश किया जाता है तो एक पक्ष ये कहता है कि क्लेम दिलवाइए और वो अपने क्लेम के आधारों को उसमें लिखता है। फिर दूसरी तरफ से यानी जो विपक्षीगण होते हैं, जैसे ओनर होता है, ड्राइवर होता है और बीमा कंपनी होती है, ये तीनों अपने अपने जवाब दावे रिटर्न स्टेटमेंट लेकर आते हैं और उस रिटर्न स्टेटमेंट के आधार पर जो विवाद के मुख्य बिंदु हैं वो तय किए जाते हैं और वो ही विवाद के मुख्य बिंदु जो है उनको हम तनकी बोलते हैं या इनको इंग्लिश में इश्यूज बोलते हैं। ठीक है, तो ये इशू नंबर हमारा तीन है और इसमें मेनली जो बीमा कंपनी है उसकी ये जो आपत्ति है, उसका जो ऑब्जेक्शन है उसको हम यहाँ तय करेंगे। ठीक है, तो यहाँ मैं गुड्स वाहन के रूप में जो आपत्ति आई है उसके बारे में ये बार बार क्वेश्चन आता है कई बार कि goods vehicle में लोग ट्रेवलिंग करते हैं, तो goods vehicle में अगर कोई ट्रेवलिंग की जाती है तो क्या बीमा कंपनी कंपनसेशन के लिए लाइबल होगी, है ना? तो होगी कि नहीं होगी, ये हमारा क्वेश्चन जो है वो हम आज की इस वीडियो में तय करेंगे। तो इसके आधार पर आ, हम कुछ बातों को जानेंगे और हम इसके आधार पर जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट का और माननीय हाई कोर्ट के कुछ डिसीजंस देखेंगे कि उनमें ये इस बारे में क्या कहा है। कि जैसे एक क्वेश्चन ये आया कि प्रार्थी गुड्स वाहन में अनुग्राहक यात्री के रूप में यात्रा कर रहा था, इसलिए बीमा कंपनी कंपनसेशन अदा करने के लिए उत्तरदायी नहीं है। यानी goods vehicle है हमारे पास, व्हीकल कैसा है? goods vehicle है जिसमें सामान ढोने का कार्य किया जाता है और gratuitous passenger के रूप में वो व्यक्ति उसको यात्रा कर रहा है। अब हमारा क्वेश्चन ये है कि ये अनुग्रहिक यात्री, ये ग्रेटिटुअस जो पैसेंजर होता है ये कौन होता है, ये हम किसको बोलते हैं? तो ऑक्सफोर्ड जो हमारी डिक्शनरी है उसमें इसका मतलब दिया हुआ है डन विदाउट गुड रीजन और गिवन और डन फ्री ऑफ चार्ज। तो ये हमारे बिल्कुल आराम से, ये जो मीनिंग है ये हमारे आराम से समझ आ जाता है कि gratuitous passenger जो है वो व्यक्ति होता है जो बिना कुछ दिए, जो फ्री में यात्रा कर रहा है उस व्हीकल में बैठकर, बिल्कुल फ्री यात्रा जो कर रहा है वो हमारा gratuitous passenger है। कैम्ब्रिज मीनिंग, कैम्ब्रिज जो हमारी डिक्शनरी है उसमें भी इसी तरह दिया हुआ है विद नो रीजनेबल कोच, बिना किसी रीजनेबल कोच के वो अपनी ट्रेवलिंग कर रहा है, यानी कुल मिलाकर बात यही है कि वो फ्री में ट्रेवलिंग कर रहा है। तो gratuitous passenger आपको समझ में आ गया होगा। अब इसका जो इम्पोर्टेंट केस है उसकी हम बात कर लेते हैं। जो प्रेमचंद वर्सेज मुश्ताक हुसैन का एक केस आया है, माननीय राजस्थान हाई कोर्ट का ये केस है, राजस्थान हाई कोर्ट का, और इसमें gratuitous passenger के बारे में बात की गई है। तेईस मार्च 2000 का केस है, S B civil miscellaneous appeal two ninety seven oblique nineteen ninety eight. इस केस के पहले हम फैक्ट्स जानते हैं कि फैक्ट्स क्या थे, फिर हम जानेंगे कि माननीय राजस्थान उच्च न्यायालय ने इसमें क्या कहा था।
तो आप लोगों को ये बात समझ में आ रही होगी कि आज का जो वीडियो है वो किस बारे में है। यानी हम जो है वो कई बार बीमा पॉलिसी होने के बावजूद ऑनर जो है अपने व्हीकल की आरसी तो उसके पास होती ही होती है, बीमा पॉलिसी वो लेता है, क्योंकि थर्ड पार्टी बीमा पॉलिसी लेना मैंडेटरी है, तो बीमा पॉलिसी वो ले लेता है, है ना, व्हीकल की, ये उसने बीमा पॉलिसी ले ली है। लेकिन बीमा पॉलिसी लेने के बावजूद कई बार ऐसी शर्तों का उल्लंघन हो जाता है कि बीमा कंपनी ये कहती है कि हम उसके द्वारा जब एक्सीडेंट हो जाता है उसके ड्राइवर के द्वारा, तो और क्लेम जब पेश किया जाता है तो वहाँ क्लेम में बीमा कंपनी ये ऑब्जेक्शन उठाती है कि बीमा पॉलिसी होने के बावजूद हम ये थर्ड पार्टी को क्लेम नहीं देंगे। अब थर्ड पार्टी कौन होती है? थर्ड पार्टी को यहाँ हम, मैं सिंपल अर्थ में बता रही हूँ कि ट्रक के अंदर एक व्यक्ति बैठा हुआ है जो फ्री में यात्रा कर रहा है, तो हमारा क्वेश्चन ये है कि हम उसको थर्ड पार्टी मानेंगे कि नहीं मानेंगे, क्योंकि थर्ड पार्टी का हमने बीमा करवाया है, लेकिन वो जो ट्रक के अंदर बैठा है वो व्यक्ति जो फ्री में यात्रा कर रहा है, क्योंकि हमारे हिंदुस्तानी जो लोग हैं ना, हमें कई बार हम अपनी दरियादिली के कारण परेशान भी हो जाते हैं और कानून को तोड़ना तो हमारे आम बात है। तो ये ट्रक चल रहा है, है ना, ये ट्रक रास्ते में जा रहा है, रास्ते में ये ट्रक इधर जा रहा है, इसको कोई पैसेंजर मिला, या सड़क पर कोई पैसेंजर खड़ा है और रात का अंधेरा है, और वो ये इस ड्राइवर से रिक्वेस्ट करता है, है ना, वो ड्राइवर से रिक्वेस्ट करता है कि मैं अकेला हूँ, यहाँ बीच सड़क हाईवे पर खड़ा हूँ और मेरे को इसमें बिठा लिया जाए। और ये जो ड्राइवर है ये भल मानस में और इमोशंस के वसीभूत होकर उस व्यक्ति को बिठा लेता है। ये ट्रक है, ध्यान रखिए, goods vehicle है। goods vehicle होते हैं ट्रक जिनमें सामान माल को ढोआ जाता है, तो ये बिठा लेता है। आगे जाकर होता यूँ है कि इसका एक्सीडेंट मान लो ट्रक का हो जाता है और इस आदमी की डेथ हो जाती है जो बीच रास्ते से बैठा है, जिससे ये ट्रक ड्राइवर कुछ भी नहीं ले रहा है, बिल्कुल फ्री में उसको बिठाया है, या कोई दस बीस पचास रुपए ले भी लेता है तो वो उस गिनती में नहीं आते हैं, है ना। अगर ट्रक का ड्राइवर कुछ पैसे उससे ले भी लेता है तो वो, वो कोई मायने नहीं रखता है और उसको फ्री gratuitous passenger ही माना जाता है। तो यहाँ भी क्या हुआ कि छब्बीस नौ नाइन्टी थ्री की ये बात है, एक मदन लाल नाम का आदमी था और उसकी डॉटर थी, है ना, boarded a truck number M B three five five. ये जा रहे थे रास्ते से और रास्ते में इन्होंने एक ट्रक को रुकवाया कि भाई हमको बिठा लो। Truck driver during the truck Driving the truck very fast, both died. ये मैंने शॉर्ट में लिखे हैं। L R filed a case of M S C T. तो रास इनको बिठा लिया उन्होंने। अब ये ट्रक ड्राइवर जो है अपने ट्रक को बड़ी फास्ट स्पीड से चला रहा था, है ना, और दोनों ही मर गए, ये बाप बेटी, ये मदन लाल और उसकी डॉटर मर गए। अब क्या करा, जो इनके एल आर्स थे, जो लीगल हेयर्स थे, उन्होंने एम एस सी टी का केस फाइल किया। किसके खिलाफ? ट्रक ओनर के खिलाफ। अब बैठे बिठाए आफत ले ली, ट्रक ओनर और ट्रक ड्राइवर के और इनकी insurance company के विरुद्ध, इनकी insurance company जिससे इन्होंने इंश्योरेंस ले रखा था, उनके खिलाफ इन्होंने केस फाइल किया। जब केस फाइल हो गया तो insurance company ने यहाँ ऑब्जेक्शन उठाया। क्या क्या ऑब्जेक्शन उठाए? Truck was a goods vehicle, goods vehicle, truck जो है सामान ढोने के काम आता है, goods vehicle कहा जाता है इसको, माल ढोने का वाहन है। Victim and her daughter and his daughter, victim तो आदमी था ना, victim and his daughter were gratuitous passenger. ये लोग जो है gratuitous passenger थे, इनको कोई थर्ड पार्टी नहीं माना जा सकता है, मुफ्त में ये यात्रा कर रहे थे और इनका कोई प्रीमियम बीमा पॉलिसी में नहीं लिया गया था, इसलिए company can't indemnify the risk of such passengers. ऐसे यात्रियों का रिस्क जो है बीमा कंपनी कवर नहीं करती है अपनी पॉलिसी में, इसलिए बीमा कंपनी कंपनसेशन नहीं देगी। तो क्वेश्चन फॉर डिटर्मिनेशन जो है इशूज इसमें बने और जो तीन नंबर का इशू है वो सामने आया, whether an insurance policy in respect of a goods vehicle, एक goods vehicle की इंश्योरेंस पॉलिसी है, would cover gratuitous passengers in view of the legislative amendment in 1994 to section 147 of Motor Vehicle Act 1998. Motor vehicle act की जो सेक्शन 147 है इसमें 1994 में अमेंडमेंट हुआ था। तो इस अमेंडमेंट के बाद भी ये पोजीशन बनी कि इसमें अगर कोई यात्री इस goods vehicle में कोई यात्रा करता है तो और उसकी कोई इंश्योरेंस पॉलिसी भी ली हुई है, तब भी क्या वो gratuitous passengers के रिस्क को कवर करती है या नहीं करती है। यानी इन्होंने मुद्दा ये उठाया कि ये वन सेक्शन 147 में पहले तो जो दूसरे लोग और थे जो अपना सम, जो ट्रक को किराए लेके जा रहे हैं और अपना सामान उसमें लेकर जा रहे हैं, उनको भी कोई रिस्क कवर नहीं मिलता था। लेकिन क्या 147 में 94 के बाद कोई ऐसा बदलाव हुआ है कि ये जो gratuitous passenger है, क्या इसका ट्रक की पॉलिसी, ट्रक की इंश्योरेंस पॉलिसी क्या कोई रिस्क कवर करेगी? ये क्वेश्चन जो है वो इस केस में डिटर्मिनेशन के लिए आया है ना। जो ऑफेंडिंग व्हीकल था जिससे एक्सीडेंट हुआ वॉज ए ट्रक, ट्रक था and hence a goods vehicle. ये तो आप जो इसकी आरसी होती है इससे हम देख सकते हैं। आरसी क्या होती है? रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, ये रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है। और ये हमारा आरटीओ जो डीटीओ ऑफिस है हमारा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, उसमें ये ट्रक रजिस्टर्ड होता है, ठीक है ना। ट्रक की ही बात नहीं है, कोई भी व्हीकल जो हम नया खरीदते हैं तो उसका हमें रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है और उसका बाकायदा एक सर्टिफिकेट जारी होता है। उसमें उसके नंबर, जो चेचिस नंबर हैं, इंजन नंबर हैं, ओनर का नाम है, ये सारा कुछ वो ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, ये सारा कुछ उसमें लिखा जाता है आरसी के अंदर। तो इस वाली आरसी में ये लिखा हुआ था कि ये जो व्हीकल है वो एक ट्रक है और वो एक goods vehicle है, ठीक है। तो आरसी से ये हमारे सामने क्लियर हो गया, क्योंकि आरसी तो mact claim के अंदर पेश की जाएगी ही की जाएगी, ठीक है। फिर क्वेश्चन है कि victim was not travelling an owner of goods और its authorise agent in the vehicle by hiring for his goods. अब वो जो विक्टिम था उन्होंने तो रास्ते में से उस ट्रक को रुकवाया था, तो एविडेंस से ये बात क्लियर हो गई। एविडेंस में उनसे पूछा सवाल कि क्या भाई ये विक्टिम जो था ये उस ट्रक को किराए करके लेके गया था? तो गवाहों ने कहा कि नहीं, उसको ट्रक को किराए नहीं करके गया था। उनसे ये पूछा क्या उस ट्रक के अंदर उसका माल भरा हुआ था, जो ट्रक के अंदर माल था क्या वह उसका ऑनर था, ये जो मरने वाला व्यक्ति है? तो कोई ऑनर भी नहीं था। क्या वो लड़की उसकी बेटी ऑनर थी गुड्स की? नहीं, वो भी नहीं थी। या वो लोग जिसका माल था उसका कोई एथोराइज एजेंट थे वो, वो भी नहीं थे। तो ये सारी परिस्थितियाँ वहाँ नहीं थी, ये एविडेंस से क्लियर हो गया। अब क्या पोजीशन बनती है? In order to attract the provisions of section 147 MV Act, there has to be a hiring of the goods vehicle for carrying his goods. अब 1994 के बाद इस सेक्शन 147 में थोड़ा सा क्या, पहले तो क्या हुआ कि जो भी ट्रक में बैठता था ना तो बीमा कंपनियाँ ये कह देती थी कि हमारा चूँकि इंश्योरेंस, हमने इंश्योरेंस पॉलिसी में इनका प्रीमियम नहीं लिया है, इसलिए हम इनका रिस्क कवर नहीं करेंगे और हम अगर इनकी डेथ हो जाती है तो हम इनकी डेथ के लिए लाइबल नहीं है, हमें कोई कंपनसेशन नहीं देंगे। तो ये जो कमियाँ थी, इससे क्या होता है, कुछ बेचारे निर्दोष लोग हैं जो ट्रक में अपना सामान लाद कर लेके जाते थे, वो मारे जाते थे, उनको क्लेम नहीं मिलता था। तो 1994 में सेक्शन 147 में अमेंडमेंट हुआ और इसमें जो गुड्स ऑनर है उनका रिस्क कवर किया गया, गुड्स ऑनर का, या तो गुड्स ऑनर हो या उसका एजेंट हो, और वो ट्रक में, क्योंकि कई बार लोग क्या करते हैं, जैसे ट्रक में सामान, ये जैसे ये ट्रक है, ठीक है ना, ये ये ट्रक है, तो इसमें अपना माल लाद कर लेके जाते हैं, माल लाद कर लेके जाते हैं, ये आगे का जो कैबिन होता है इसी में यात्रा कर लेते हैं, बैठ जाते हैं ड्राइवर के साथ ही। तो ये उसी का माल लदा हुआ होता है जो व्यक्ति उसके अंदर बैठा है, तो इनका तो ये कवर होने लग गया। तो क्या, लेकिन in order to attract the provisions of section 147 MV Act, there has to be a hiring of the goods vehicle for carrying his goods. यानी 147 कब लागू होगी? जब वो जो गुड्स का मालिक है उसने वो ट्रक जो है वो पूरा का पूरा हायर किया हो और उसमें अपना माल लेकर जा रहा हो, तब तो फिर ये सेक्शन 147 लागू हो जाएगी और बीमा कंपनी को इसका लाभ नहीं मिलेगा। यानी बीमा कंपनी ये आपत्ति फिर नहीं ले पाएगी कि वो कंपनसेशन अदा करने के लिए उत्तरदायी नहीं है, ठीक है ना। तो 147 में बीमा कंपनियों को डिफेंस दिए गए हैं। तो goods vehicle अब जो है, जो goods vehicle है उनमें जो गुड्स का ऑनर है वो यात्रा कर सकता है या उनके एजेंट यात्रा कर सकते हैं, उनकी रिस्क को बीमा कंपनी कवर करती है। और ऐसा एविडेंस से भी इस मामले में भी स्थापित हो गया था कि ये जो विक्टिम थे, जो मरने वाले थे विक्टिम, जो वहाँ विक्टिम तो क्या है डिसीज्ड हो गया, क्योंकि मर गए थे ना वो, तो डिसीज्ड हो गया, एंड his daughter दोनों ही मर गए थे। तो ये लोग जो है वो अपने सामान को उस ट्रक में भरकर नहीं लेके जा रहे थे और ना ही उन्होंने ट्रक को किराए पर लिया था। ये एविडेंस से क्लियर हो गया। नीदर विक्टिम, विक्टिम की बजाय हम इसको डिसीज्ड कह लें, मृतक कह लें, ठीक है ना। Nor her father had hired the truck for carrying their goods from one destination to another. एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए उन्होंने कोई ट्रक को, ये जो ट्रक था जिससे, जिसके अंदर वो बैठे हुए थे, जिनका उनसे एक्सीडेंट हो गया था, उस ट्रक को उन्होंने हायर नहीं किया था। ये बात एविडेंस से क्लियर हो गई थी। एविडेंस और क्या क्या क्लियर हो गया था? Evidence shows they were travelling in the truck to attend some religious function at Deoli. ये कोई ट्रक जो है ये कहीं जा रहा था, रास्ते में देवली गांव आता है एक, तो वहाँ इन लोगों को उतरना था। और ट्रक में क्यों बैठे थे ये? क्योंकि बस इनको कोई मिल नहीं रही होगी या बस में नहीं बैठना चाह रहे होंगे, तो ट्रक वाले को इन्होंने रुकवा लिया और कहा कि हमें देवली जाना है और देवली रास्ते में रोक देना क्योंकि वहाँ पर हमको कोई धार्मिक कार्यक्रम अटेंड करना है। तो ट्रक वाला बेचारा इनकी बातों में आ गया, इनको बिठा लिया। तो ये एविडेंस से शो हो रहा था कि ये लोग ट्रक में यात्रा कर रहे थे और इनको कोई रिलीजियस फंक्शन में जाना था देवली, वहाँ ये लोग उतरने वाले थे और इनका कोई ट्रक के अंदर कोई सामान नहीं था, ये बात क्लियर थी। On route they asked for lift and they boarded in the truck. अब ये भी एविडेंस से क्लियर हो गया था कि रास्ते में ही उन्होंने उनसे लिफ्ट मांगी थी और वो ट्रक में सवार हो गए थे। तो माननीय हाईकोर्ट ने क्या कहा? कहा the passengers were gratuitous, ये तो अनुग्राहक यात्री थे, अन-, यानी ये थर्ड पार्टी नहीं थे भाई, इनका कोई प्रीमियम नहीं लिया था। अब ट्रक जा रहा है, मान लो ये ट्रक जा रहा है और यहाँ पर कोई सामने से कोई गाड़ी आ रही है, है ना, और ये दोनों आपस में भिड़ जाते हैं और इस गाड़ी में बैठा व्यक्ति अगर मर जाता है तो वो व्यक्ति जो है वो इस ट्रक वाले के लिए थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन है। बट इस ट्रक के अंदर कोई व्यक्ति बैठा है जो फ्री में यात्रा कर रहा है, जो गुड्स का वहाँ मालिक नहीं है या एजेंट नहीं है, तो वो इसी ट्रक के लिए थर्ड पार्टी नहीं होगा। तो क्या किया इन्होंने, क्या कहा कि ये फ्री में यात्रा कर रहे थे, passenger were gratuitous passenger, insurance company is not liable and exonerated. तो insurance company को ये कहा गया कि वो कंपनसेशन अदा करने के लिए दायी नहीं है और उसे मुक्त कर दिया गया। No liability can be fastened on the insurance company. माननीय हाई कोर्ट ने कहा कि ऐसे पैसेंजर जो ट्रक के अंदर बैठे हैं, goods vehicle यात्रा करने के लिए नहीं होता है, उसमें कोई भी यात्री सवारी नहीं बिठाई जाएगी और अगर बिठाते हैं तो ओनर का रिस्क होगा, इसके लिए जो बीमा कंपनी है वो लाइबल नहीं होगी अगर एक्सीडेंट हो जाता है तो। अब इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट का एक केस था बलजीत, उम, कौर का, वो फॉलो किया गया था। ये नेशनल, इसकी साइटेशन है national insurance company versus Baljeet Kaur 2004 ACJ 428। ये जो केस था इसमें सुप्रीम कोर्ट, अ, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये gratuitous passenger के बारे में लॉ को सेटल्ड कर दिया। इसमें विक्टिम जो थे यानी एलआर जो थे जो मरने वालों के, उन्होंने एक केस पेश किया new India assurance versus Satpal.
है ना। ये एल आर जो मृतक थे उनके एल आर, उन्होंने इसको पेश किया 2000 A C J 1 supreme court. ये भी सुप्रीम कोर्ट का केस था, ये सतपाल वाला और ये बलजीत कौर वाला भी, ये बीमा कंपनी ने पेश किया, है ना, ये बीमा कंपनी ने पेश किया। और ये जो है वो एल आर्स ने, विक्टिम के जो, जो मृतक के एल आर्स थे, जो प्रार्थी हैं, जो क्लेमेंट हैं, जो क्लेम लेने के लिए आए हैं, उन्होंने ये केस पेश किया। तो इसमें their lordship held in Baljit case, यानी माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इसमें क्या हेल्ड किया, इसका ये पैरा 20 है बल, इसका, अ, बलजीत कौर वाले केस का। It is therefore manifest that in the spite of the amendment of 1994, the effect of the provision contained in section 147 with respect to persons other than the owner of the goods or this authorized representative remains the same. यानी क्या उन्होंने ये कहा कि ना 147 का जो सेक्शन है इसमें 1994 के बाद में क्या परिवर्तन हुआ है। तो उन्होंने कहा कि इस अमेंडमेंट का इफेक्ट ये है कि अब जो है goods vehicle में ओनर, गुड्स का ओनर बैठ सकता है और उसका एथोराइज्ड एजेंट बैठ सकता है, रिप्रेजेंटेटिव, लेकिन इन दोनों के अलावा गुड्स ओनर और गुड्स ओनर का कोई एजेंट, इन दोनों के अलावा और कोई व्यक्ति बैठता है तो उसके लिए बीमा कंपनी लाइबल नहीं होगी। और 1994 के अमेंडमेंट के बाद भी ऑनर ऑफ गुड्स एलआर को ही goods vehicle में यात्रा की छूट रहेगी, अदर्स को नहीं रहेगी। और अगर अदर्स कोई भी व्यक्ति यात्रा करते हैं तो ऐसी स्थिति में पॉलिसी होने के बावजूद, क्योंकि इसमें ऐसे जो अनजान व्यक्ति ट्रक के अंदर बैठ जाते हैं, यात्री के रूप में यात्रा कर लेते हैं, उनका कोई प्रीमियम बीमा कंपनी नहीं लेती है, तो कॉन्ट्रैक्ट के बाहर आप नहीं जा सकते। जो बीमा कंपनी, जो ओनर और बीमा कंपनी के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, बीमा कंपनी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, तो बीमा कंपनी का ये कहना है कि वो कॉन्ट्रैक्ट से बाहर नहीं जाएगी और प्रीमियम नहीं लिया है तो वो क्लेम नहीं देंगे। Although the owner of the goods or his authorized representative would now be covered by the policy. 1994 के बाद में ये अमेंडमेंट हो गया। पहले तो इनका भी रिस्क कवर नहीं होता था, लेकिन अब ऑनर ऑफ द गुड्स यानी ट्रक में जिस व्यक्ति का माल भरा है वो व्यक्ति अगर ट्रक में बैठा है तो उसका रिस्क बीमा कंपनी कवर करेगी, या फिर वो खुद नहीं बैठा है तो उसका कोई एथोराइज्ड एजेंट बैठा है।
तो वो पॉलिसी से कवर हो जाएगा। Insurance in respect of goods vehicle, it is not the intent, और उन्होंने ये भी कहा it is not the intention of the legislature to provide for the liability of the insurer with with respect to passengers, specially gratuitous passenger. यानी उनका ये कहना है कि 1994 का जो अमेंडमेंट हुआ है उसमें लेजिस्लेचर की ये कहीं भी मंशा नहीं है कि वो ये तय करें कि इसमें gratuitous passenger को भी हम शामिल करेंगे। उनका ये कहना है कि ऐसी लेजिस्लेचर की मंशा नहीं थी और केवल गुड्स ओनर और उसके एजेंट को ही, गुड्स ओनर जो ट्रक के अंदर जिसका माल भरा है और एजेंट, इनका ही केवल रिस्क कवर होगा, अन्य किसी भी व्यक्ति का नहीं होगा। ये जो gratuitous passenger हैं जो फ्री में यात्रा कर रहे हैं इनका रिस्क कवर नहीं होगा। Who were neither contemplated at the time the contract of insurance was entered into. ये कह रहे हैं कि ये जो लोग हैं ये जब कॉन्ट्रैक्ट उनके बीच में बना था, यानी जब पॉलिसी ली गई थी और जब वो पॉलिसी में दोनों पक्ष कॉन्ट्रैक्ट करते हैं आपस में कि भाई अगर इस ट्रक से अगर एक्सीडेंट हो जाता है तो उसके जो भी लोग मरते हैं उनको कंपनसेशन दिया जाएगा। तो उनका कहना है कि gratuitous passenger के मामले में पॉलिसी में ऐसी कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है। Nor any premium was paid to the extent of the benefit of insurance to such category of people. कि ये जो इस कैटेगरी के लोग हैं जो gratuitous passenger है इनका कोई प्रीमियम भी उसमें नहीं लिया जाता है और अगर प्रीमियम नहीं लिया जाता है तो ये कॉन्ट्रैक्ट से बाहर की चीज़ है और बीमा कंपनी लायबल नहीं होगी। और पैरा 21 में उन्होंने ये कहा कि ये जो सतपाल सिंह का केस है 2000 एसीजे, ये ओवररूल्ड कर दिया गया है आशा रानी के केस में। 2003 में जो आशा रानी का केस आया है उसमें ये ओवररूल हो गया है। इसलिए सतपाल सिंह का केस जो विक्टिम के जो डिसीज्ड मृतक के एलआरस ने पेश किया था उसको माननीय सुप्रीम कोर्ट ने नहीं माना। ये कहा कि सतपाल सिंह का केस तो ओवररूल हो गया है, लेकिन इन्होंने पे एंड रिकवरी को इसमें किया था। मृतक का को ये कहा कि बीमा कंपनी को ये आदेश दिया कि पे टू एल आर और या dependents and then recover from owner of vehicle. यानी अगर बीमा कंपनी को हम एक्सोनरेट कर रहे हैं तो लाइबिलिटी किस पर आ रही है? ट्रक मालिक पर। ट्रक मालिक पर लाइबिलिटी आ रही है, बीमा कंपनी तो एक्सोनरेट हो रही है। लेकिन यहाँ इन्होंने ये कहा, बीमा कंपनी को पे एंड रिकवर का ऑर्डर दिया कि पहले पे कर दो, आप जो डिसीज्ड हैं, जो डिपेंडेंट्स हैं, जो क्लेम लेकर आए हैं उनको तो पे कर दो और फिर ओनर ऑफ the vehicle से आप वसूल कर लो, यानी ट्रक के मालिक से वसूल कर लो। तो Baljit case decision was followed in Premchand case by honourable Rajasthan. तो प्रेमचंद के केस में जो है ये माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो बलजीत कौर का जो केस है ये फॉलो हुआ।
तो लास्ट में कंक्लूजन हमारा क्या निकलता है कि गुड्स वाहन होते हैं, जैसे ट्रक होता है, बोलेरो कैंपर होती है, इसके लिए गुड्स वाहन है कि नहीं है इसके लिए हम आरसी देख सकते हैं, आरसी में बाकायदा लिखा होता है। तो इनमें कोई भी यात्री बिठाया जाता है और वो निःशुल्क यात्रा करता है, बिना पैसे दिए यात्रा करता है, तो बीमा पॉलिसी करवा लेने के बाद भी ओनर ड्राइवर की उसमें कंपनसेशन के लिए लाइबल रहेंगे, यानी बीमा कंपनी लाइबल नहीं होगी, बीमा कंपनी लाइबल नहीं होगी, वो उसके लिए ओनर और ड्राइवर जो हैं वो ट्रक के या इस बोलेरो कैंपर के, वो ही इसमें लाइबल रहेंगे। तो बहुत सावधानी से जो अनजान व्यक्ति है, जो बिल्कुल gratuitous passenger है, उनको बहुत ध्यान से goods vehicle में कतई नहीं बिठाया जाना चाहिए और इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि ये अगर बाई चांस कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो उसकी लाइबिलिटी जो है वो ओनर पर आएगी। ड्राइवर तो भाग जाएगा क्योंकि वो तो उस वक्त है, ड्राइवर तो कहीं मिलेगा ही नहीं, तो अल्टीमेटली क्या है, ओनर पर लाइबिलिटी आएगी। तो इसलिए जो हम हिंदुस्तानी जो बहुत लीनियंट रहते हैं कानून के प्रति, लेकिन कई कई बार ये लीनियंसी जो है वो उल्टी पड़ जाती है। goods vehicle में कोई भी यात्री यात्रा नहीं कर सकता है, तो उनको नहीं बिठाया जाना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग ये बातों को ध्यान में रखेंगे, ये बातें बहुत सीरियस हैं और जब एमएससीटी के क्लेम उन पर पड़ते हैं तब उनको पता चलता है, क्योंकि बाई चांस अगर मरने वाला मान लो राजकीय कर्मचारी हुआ तो राजकीय कर्मचारी की तो तनख्वाह अगर आठ नौ हज़ार है तब भी करोड़ों का क्लेम बैठता है, और आठ नौ हज़ार तो आजकल तनख्वाहें बची नहीं, आजकल पचास पचास हज़ार लाख लाख तनख्वाहें हैं, तो दो पाँच करोड़ का जो है अगर इस ओनर को, ट्रक ओनर को अगर क्लेम एमएससीटी की कोर्ट ने अगर कर दिया है तो इसके तो मतलब बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो इसलिए ध्यान से जो है इन चीज़ों को करना चाहिए और अनावश्यक किसी व्यक्ति को goods vehicle में नहीं बिठाना चाहिए।